नमस्कार दोस्तों, gold price in India YouTube channel में आपका स्वागत है। राजस्थान की हर महत्वपूर्ण न्यूज़ एवं सरकारी योजनाओं की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। राजस्थान की सरकार ने आम जनता को दिया बड़ा तोहफा, पांच नए ऐलान लोकसभा चुनाव से पहले लागू होंगी नई योजनाएं, आम जनता को मिलेगी बड़ी सौगात। वीडियो को पूरा जरूर देखें। राजस्थान में अब प्रत्येक परिवार की एक महिला मुखिया को मिलेंगे नकद रुपए। कल एक हजार पाँच सौ रुपये प्रति महीने दिए जाएंगे। जिन महिलाओं की उम्र इक्कीस साल से साठ साल के बीच में है, उन महिलाओं को ये पैसा मिलेगा। महिला के परिवार में कोई सरकारी नौकरी नहीं होना चाहिए। महिला किसी प्रकार की स्कूल कॉलेज की पढ़ाई वर्तमान में ना कर रही हूँ एवं महिला के पास मूल निवास प्रमाण पत्र राजस्थान का निवासी होना जरूरी है। जन्म प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, यह सारे डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। फिर आपको फॉर्म भरना है। उसे फॉर्म भरने के बाद महिला को प्रत्येक महीने एक हजार पाँच सौ रुपये सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। मध्य प्रदेश की तर्ज पर राजस्थान में सरकार लाडो योजना लागू कर रही है। वृद्धावस्था पेंशन, दिव्यांग पेंशन एवं विधवा पेंशन में होगी भारी बढ़ोतरी। राजस्थान में एक हजार पाँच सौ रुपये मिलेगी पेंशन। जल्द बढ़ाया जाएगा पैसा, आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। राजस्थान सरकार ने नया नियम लागू किया है। बेहद बड़ी खुशखबरी निकाल कर सामने आ रही है। वहीं राजस्थान में पेट्रोल डीजल में पंद्रह रुपये प्रति लीटर तक की आएगी गिरावट। लोकसभा चुनाव के बाद सस्ता किया जाएगा पेट्रोल डीजल। सरकार ने लागू किया है नया नियम, जिसमें बालिका के जन्म पर दो लाख रुपए की सहायता राशि सरकार की तरफ से दी जाएगी। जी हां, राजस्थान में किसी भी परिवार में लड़की होने पर उसे परिवार के अंदर सरकार की तरफ से लड़की का सेविंग बॉन्ड बनाया जाएगा। सरकार बालिका
की छठी कक्षा में होने पर पंद्रह हजार रुपये देगी एवं इसी प्रकार इक्कीस साल की आयु पूरी होने पर दो लाख रुपए सरकार की तरफ से प्रदान किए जाएंगे। इसके साथ ही राजस्थान में अब राशन कार्ड धारकों को डबल राशन दिया जाएगा, जिसमें गेहूं, चावल एवं अन्य सामान मिलेगा। राशन कार्ड धारकों को कब बीपीएल कार्ड भी बनाया जाएगा। सरकार की तरफ से एक लाख अस्सी हजार रुपये प्रति साल तक आय वालों का बीपीएल कार्ड बनाया जाएगा, जिसको लेकर ऐलान किया जा चुका है। बेहद ही बड़ी खुशखबरी निकाल कर सामने आ रही है। सरकार की तरफ से नया नियम लागू किया गया है।
राजस्थान में सरकार द्वारा प्रत्येक परिवार को दस किलो राशन प्रति सदस्य दिया जाएगा, जिसमें केवल दो रुपये प्रति किलो के हिसाब से लिया जाएगा। सरकार ने राजस्थान की आम जनता को बड़ा तोहफा दिया है। वहीं नए राशन कार्ड बनाने का काम भी शुरू कर दिया गया है। राजस्थान सरकार की तरफ से अब लखपति दीदी योजना के तहत महिलाओं को एक लाख रुपए दिए जाएंगे। जो महिलाएं स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हुई होगी उन महिलाओं को ये पैसा मिलेगा। तो सरकार की इस योजना का फायदा भी आप उठा सकते हैं। राजस्थान में लखपति दीदी योजना चलाई जाएगी, जिसमें महिलाओं को ये पैसा सरकार की तरफ से दिया जाएगा।
राजस्थान में लोकसभा चुनाव से पहले भजन लाल सरकार ने लोगों को बड़ी राहत दी है। राजस्थान में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बड़ी कटौती कर दी है। राजस्थान सरकार ने पेट्रोल और डीजल में दो परसेंट वैट कम कर दिया है। राजस्थान में पेट्रोल एक दशमलव चार शून्य रुपये से लेकर पाँच दशमलव तीन शून्य रुपये तक सस्ता हो गया है, जबकि डीजल एक दशमलव तीन चार रुपये से लेकर चार दशमलव आठ पाँच रुपये तक सस्ता किया गया है। राजस्थान में पेट्रोल एक दशमलव चार शून्य रुपये से लेकर पाँच दशमलव तीन शून्य रुपये तक सस्ता हो गया है, जबकि डीजल एक दशमलव तीन चार रुपये से लेकर चार दशमलव आठ पाँच रुपये तक सस्ता किया गया है। पेट्रोल डीजल के नए दाम शुक्रवार से लागू होंगे।
गुरुवार को मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कैबिनेट की मीटिंग के बाद प्रेस वार्ता में इसकी आधिकारिक पुष्टि की है। सीएम भजनलाल ने बताया कि राजस्थान में पेट्रोल डीजल की कीमतों में विसंगतियां थी। राजस्थान मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा, समृद्ध महिलाओं से ही समाज, प्रदेश व देश की खुशहाली संभव है। हमारी सरकार महिला सशक्तिकरण और उनके सर्वांगीण विकास के लिए कृत संकल्पित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नारी शक्ति के महत्व को समझते हुए लखपति दीदी योजना की शुरुआत की है। ये बातें राजस्थान मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने जैसलमेर के शहीद पूनम सिंह स्टेडियम में लखपति दीदी सम्मेलन आयोजन में कहीं। इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और राज्यपाल कलराज मिश्र की गरिमामयी उपस्थिति भी थी। सीएम भजनलाल शर्मा ने कहा, महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के माध्यम से स्वयं सहायता समूह से जुड़ी देश की दो करोड़ माताओं बहनों को रोजगारोन्मुखी कौशल विकास प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत राजस्थान की ग्यारह दशमलव दो चार लाख महिलाओं को लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा गया है। अब तक तीन लाख महिलाओं को इस श्रेणी में लाया जा चुका है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार स्वयं सहायता समूहों को और अधिक सशक्त बनाने की दिशा में कार्य कर रही है। कार्यक्रम में सीएम भजनलाल शर्मा ने स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं को एक सौ पचास करोड़ रुपए के चेक भी वितरित किए।
सीएम भजनलाल शर्मा ने कहा, पीएम नरेंद्र मोदी ने देशभर में दो करोड़ लखपति दीदी बनाने का संकल्प लिया है। इसे साकार करने के लिए एक हज़ार करोड़ रुपए के निवेश के साथ महिला सशक्तिकरण एसएचजी मिशन शुरू किया जाएगा। इसमें दो लाख नई महिला सदस्यों को एसएचजी से जोड़ने का लक्ष्य है और उन्हें सरल ऋण सुविधाएं व मार्केट लिंकेज की सुविधा प्रदान करने की कार्ययोजना बनाई जा रही।
योजना चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना को नए नाम से जाना जाएगा। इसका नाम बदलकर मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना कर दिया गया है।
राजस्थान की भजनलाल सरकार ने 19 फरवरी 2024 से चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के नाम को बदलकर मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना करने का फैसला किया है। हालांकि भजनलाल सरकार ने तत्काल इस योजना की शर्तें और प्रावधानों में किसी तरह का बदलाव नहीं किया है, लेकिन चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के नाम से जहां भी इसका प्रचार प्रसार और होर्डिंग इस्तेमाल किया जा रहा है, वहीं इसे तुरंत बदलने का आदेश दिया गया है। वहीं सरकारी पोर्टल पर भी इसके
Rajasthan state health assurance agency द्वारा 19 फरवरी को एक सर्कुलर जारी किया गया, जिसमें लिखा गया, बजट घोषणा 2024-25 की अनुपालना में प्रदेश में वर्तमान में संचालित स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना करने का निर्णय लिया गया है।
अतः निर्णय की पालना करते हुए योजना का नाम ऑनलाइन पोर्टल तथा समस्त प्रिंटिंग सामग्री, होर्डिंग, बैनर, प्रचार प्रसार सामग्री, अस्पतालों के काउंटर, प्रांगण इत्यादि पर तदनुसार परिवर्तित कर मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना लिखवाया जाना सुनिश्चित करें तथा भविष्य में किए जाने वाले समस्त पत्राचार में भी मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना नाम का उपयोग किया जाए। योजना की शेष शर्तें एवं प्रावधान यथावत रहेंगे।
मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के माध्यम से राजस्थान के प्रत्येक परिवार को पच्चीस शून्य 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 रुपये पच्चीस लाख तक के कैशलेस इलाज की सुविधा प्रदान की जाएगी। दो इस योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम और सामाजिक आर्थिक जनगणना 2011 के लाभार्थियों को पंजीकरण करवाने की आवश्यकता नहीं है। तीन आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से लघु व सीमांत कृषक, संविदा कर्मी एवं अन्य लाभार्थी खुद रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या फिर ई मित्र पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इस योजना के अंतर्गत आवेदन करने के लिए जन आधार नंबर या जन आधार पंजीयन रसीद होना अनिवार्य है। पाँच यदि आपके पास जन आधार कार्ड नहीं है तो आपको इस योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम जन आधार नामांकन करवाना होगा। छः लाभार्थी द्वारा 1 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल 2021 तक खुद या फिर ई मित्र के माध्यम से भी रजिस्ट्रेशन करवाया जा सकता है।
सात, योजना का लाभ एक मई 2021 से शुरू किया गया है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, सामाजिक आर्थिक जनगणना के पात्र परिवार, लघु एवं सीमांत कृषक व संविदा कर्मी का बीमा प्रीमियम राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। नौ, इसके अलावा अन्य परिवारों को 850 रुपये प्रति वर्ष प्रीमियम का भुगतान करना होगा। दस, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में प्रति परिवार बीमा राशि को 10 लाख से बढ़ाकर 25 लाख रुपए प्रतिवर्ष करने की घोषणा। चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में इन चीजों का प्रावधान है। वहीं भजनलाल सरकार के द्वारा कहा गया है कि योजना की शेष शर्तें एवं प्रावधान यथावत रहेंगे। हालांकि इसमें किसी तरह का बदलाव हुआ है या नहीं या बाद में बदलाव होगा, इसकी पुष्टि नहीं की गई है।
राजस्थान मुख्यमंत्री जन आवास योजना के तहत राज्य में ग्रामीण तथा शहरी इलाकों में रहने वाले आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोग जो अपना घर बनाने में असमर्थ है, उन्हें सरकार के द्वारा पक्के मकान दिए जाएंगे। योजना के तहत घर देने के लिए निम्नलिखित प्रकार की कैटेगरीज तय की गई है, उसके अनुसार ही सरकार द्वारा परिवारों को मकान बांटे जाएंगे। इस योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों और शहरी इलाकों में रहने वाले लिग, लो इनकम ग्रुप और E W S economically weaker section परिवारों को घर दिए जाएंगे।
राजस्थान मुख्यमंत्री जन आवास योजना के तहत 200 तक ई डब्ल्यू एस लिग यूनिट्स 30 महीने में पूरे करने होंगे। इसके अलावा 200 से 400 तक E W S L I G units 36 महीने में पूरे करने होंगे। वहीं 400 से 600 तक ई डब्ल्यू एस लिग यूनिट्स 42 महीने में पूरे करने होंगे और 600 से ऊपर ई डब्ल्यू एस लिग यूनिट्स 48 महीने में पूरा करना होगा। घर बनाने के प्रोजेक्ट्स जैसे ही पूरे हो जाएंगे, घरों को बांटना शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि इन मकानों के लिए कुछ कीमत देनी। राजस्थान मुख्यमंत्री जन आवास योजना के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी होंगी उसके बारे में यहाँ नीचे बताया गया है। एप्लीकेंट्स राजस्थान के मूल निवासी हो। योजना का लाभ केवल आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के गरीब लोगों को दिया जाएगा। परिवार में किसी के पास पक्का मकान न हो। योजना के तहत अप्लाई करने वाले व्यक्ति की सालाना इनकम तीन लाख से अधिक न हो।